तो दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं bala churna के बारे में। bala churna एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी होती है जिसका इस्तेमाल कई तरह की बीमारियों में किया जाता है। bala churna को कई कंपनियां जैसे पतंजलि, तनसुख और भी कई सारी कंपनियां हैं जो मार्केट में प्रोवाइड कराती हैं। अगर हम बात करें इसे आप कैसे खरीद सकते हैं, तो इसे आप ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों ही तरीकों से खरीद सकते हैं। ऑफलाइन अगर आप लेना चाहते हैं तो किसी भी आयुर्वेदिक मेडिकल स्टोर पे जा करके आप इसे ले सकते हैं, या अगर आप घर बैठे ऑनलाइन मंगवाना चाहते हैं तो व्यू प्रोडक्ट पे जा करके आप क्लिक कर सकते हैं, वहां से आप इसे घर बैठे मंगवा सकते हैं। अगर हम बात करें bala churna के इंग्रेडिएंट्स की, तो इसमें आपको बला मिल जाता है। अब हम बात कर लें इस bala churna के फायदों की, तो यहां पर आपको मैं बता दूं कि ये जो bala churna है ये एक नहीं बल्कि सौ तरह की बीमारियों में काम करता है। अब मैं आपको एक एक करके बताने जा रहा हूं, बहुत ही ध्यान से सुनिएगा। दोस्तों, जब आप bala churna लेना शुरू करते हैं तो ये आपको शारीरिक और मानसिक दोनों ही रूप से स्वस्थ करता है। इसके अलावा शरीर के रोगों से लड़ने की आपको क्षमता देता है, ठीक है। इसके अलावा मांसपेशियों को मजबूत बनाता है और जो महिलाएं स्तनपान करा रही हैं उनके लिए बहुत ही फायदेमंद होता है और स्त्री संबंधी रोगों में बहुत ही ज़्यादा मदद करता है। यानी जो स्त्रियां इसको लेती हैं उनको जो स्त्री संबंधित रोग होते हैं उनमें काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलती है। इसके अलावा ये शरीर और मानसिक दिक्कतों को दूर करता है, यानी अगर आपको शारीरिक और मानसिक किसी भी तरह की दिक्कत है तो उसको दूर करने में आपकी मदद करता है। इसके अलावा जिन लोगों के अर्थराइटिस की प्रॉब्लम है तो उसमें बहुत ही फ़ायदा पहुंचाता है। स्किन से संबंधित, त्वचा से संबंधित किसी तरह की प्रॉब्लम है उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये churna. इसके अलावा अगर आपका शरीर बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो गया है तो उसमें रामबाण का काम करता है ये bala churna, यानी ये आपकी कमजोरी को तो दूर करता ही है, इसके अलावा ये आपके शरीर को ऊर्जा प्रदान करता है, आपके शरीर को ऊर्जावान भी बनाता है। इसके अलावा शरीर में आई दुर्बलता को कम करता है, दूर करता है, ठीक है। इसके अलावा आप बहुत ही ज़्यादा अगर थकान महसूस करते हैं, थके थके से रहते हैं, थोड़ा सा ही काम करते हैं और आप काफ़ी ज़्यादा थक जाते हैं, तो उसमें भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है ये bala churna. इसके अलावा इसका इस्तेमाल आप कफ में कर सकते हैं। अगर आपको कफ है, बहुत ही ज़्यादा कफ बनता है, खांसी आती है, तो उससे आपको बहुत ही बढ़िया और जल्दी राहत दिलाता है। इसके अलावा दोस्तों इस bala churna में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं। यानी कहने का मतलब ये आपके शरीर से मुक्त कणों को बाहर निकालता है और सूजन वगैरह को भी कम करता है। इसके अलावा ये वायरस और बैक्टीरिया से भी लड़ने में मदद करता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों इसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल सांस संबंधित बीमारियों में, जैसे ब्रोंकाइटिस हो गई, अस्थमा हो गई, उसमें किया जाता है। यानी अगर आपको ब्रोंकाइटिस की बीमारी है, अस्थमा है, तो उसमें आप इसको ले सकते हैं, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा गले की परेशानी है, अगर गला बैठा है या गले में खराश है तो उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा दोस्तों जब आप इस bala churna को लेते हैं तो ये न्यूरो संबंधित परेशानियों को भी दूर करता है, टेंशन और डिप्रेशन को कम करता है, ठीक है। इसके अलावा सिर दर्द, जिनका सिर दर्द होता है, बार बार सिर दर्द होता है, उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है ये bala churna. इसके अलावा ये इम्यूनिटी को बढ़ाता है। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर आपके बहुत ही जल्दी जल्दी खांसी, जुकाम, बुखार, सर्दी वगैरह हो जाती है तो इसका मतलब ये है कि आपकी इम्यूनिटी बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर है। तो आप अपनी इम्यूनिटी को बढ़ाने के लिए भी इस bala churna का इस्तेमाल कर सकते हैं, आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। इसके अलावा दोस्तों इसके और भी कई सारे फ़ायदे हैं, जैसे आँख से संबंधित अगर किसी तरह की दिक्कत है तो उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद होता है, सीने की सूजन को कम करने में मदद करता है, खांसी में बहुत ही बढ़िया होता है। इसके अलावा जिनके घेंघा का रोग हो जाता है उनके लिए बहुत ही बढ़िया है। इसके अलावा प्रेगनेंसी में होने वाली समस्याओं में बहुत ही फ़ायदेमंद है। लेकिन दोस्तों अगर जो महिला प्रेग्नेंट है वो इसे ले रही है तो बिना डॉक्टर की सलाह लिए ना ले, ठीक है। इसके अलावा खांसी, जुकाम, बुखार जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया, उसके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। हड्डियों के दर्द के लिए और हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए बहुत ही काम का है ये bala churna. इसके अलावा ये मसल्स को मजबूत करता है, आपके जॉइंट्स को मजबूत करता है, जॉइंट्स के दर्द को ख़त्म करने में काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। इसके अलावा इसका जो सबसे इम्पोर्टेंट काम है कि ये वीर्य को बढ़ाने के काम में आता है। यानी अगर आपका जो वीर्य है वो काफ़ी ज़्यादा पतला हो गया है, स्पर्म काउंट बहुत ही कम हो गया है, तो उस समय आप इसको लेकर के अपने वीर्य को बढ़ा सकते हैं। इसके अलावा मूत्राशय में अगर जलन है या हृदय संबंधी कोई बीमारी है तो उसमें बहुत ही फ़ायदेमंद है। इसके अलावा ये यौन समस्याओं में जैसे शीघ्र पतन होना, वीर्य में कमी होना, फर्टिलिटी को मतलब दुरुस्त करता है ये bala churna, ठीक है। और दोस्तों सबसे अच्छी बात यह है कि ये महिला और पुरुष दोनों पर ही समान रूप से लाभकारी होता है। तो कहने का मतलब ये है बहुत ही ज़बरदस्त चूर्ण होता है, इसे आप लेकर देखें, आपको बहुत ही बढ़िया रिजल्ट देखने को मिलने वाला है। अब हम फटाफट से बात कर लें इसके साइड इफ़ेक्ट्स की, तो इससे किसी भी तरह का साइड इफेक्ट आपको नहीं होता है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम बात करें इसको लेने की यानी डोज की बात करें तो इसको आपको दो से पाँच ग्राम लेना होता है। गुनगुने पानी में ले सकते हैं, शहद में ले सकते हैं, दूध में ले सकते हैं, घी में ले सकते हैं, मलाई में ले सकते हैं। दिन में आपको दो बार इसे लेना होता है।